नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं रेवेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं electronics and science project channel. मेरे इस चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। आज का ये मेरा वीडियो कोई प्रोजेक्ट के ऊपर नहीं है फ्रेंड्स, आज मैं बल्कि अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ एक ऐसे यूनिक प्रोडक्ट की जो कि बहुत उपयोगी होता है, जो कि है एक mini inverter. मेरे पिछले कई वीडियो में कमेंट आया था फ्रेंड्स कि आप भी कोई एक अच्छे से inverter अनबॉक्सिंग करके दिखाओ जो कि बहुत यूज़फुल और कम प्राइस में मिलता हो। तो मैं एक ऐसा inverter लेकर आया हूं फ्रेंड्स जो कि 200 वाट का inverter है और ये बहुत ही कम प्राइस में मिल गया है। यदि आप इस inverter को ऑफलाइन ख़रीदते हैं तो इसको ये और भी सस्ता पड़ सकता है फ्रेंड्स। ये मुझे ऑनलाइन में पाँच सौ तिरालीस रुपये पड़ा है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसकी बाकी फीचर्स इसको खोलने के बाद देख लेते हैं। तो चलिए पहले इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। इसके बॉक्स के खोलने के बाद हमें एक अंदर में एक और बॉक्स देखने को मिल जाता है फ्रेंड्स, जिसके ऊपर एक डाटा केबल मिला है हमें इसके साथ में, जो कि हमें फ्री में मिला है, जो कि एक मोबाइल चार्जिंग केबल है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट वाला। तो इसे भी रख देते हैं साइड में और अंदर के इस बॉक्स को निकाल लेते हैं जो कि हमारा है मेन inverter. ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये माइक्रोटेक का एक mini inverter है जिसमें ये माइक्रोटेक का ब्रांडिंग लिखा हुआ है। 12 वोल्ट solar converter भी लिखा हुआ है फ्रेंड्स, ये देख सकते हो आप। इस inverter में जो जो खासियत है फ्रेंड्स उसको इसके बॉक्स में भी दिखाया हुआ है, ये आप देख सकते हो। इसका स्विच और इंडिकेशन और सॉकेट ये सब के बारे में बताया हुआ है इसमें। इसके बॉक्स को ओपन करने से पहले इसका और कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन भी बताया है फ्रेंड्स, इसको भी देख सकते हैं आप। ये टेन एम्पियर, दो सौ वाट, बारह वोल्ट डीसी, ये सब इसमें लिखा हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस बॉक्स को भी ओपन कर लेते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरा आने वाला अगला वीडियो का भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हमारे चैनल पर बने रहिए फ्रेंड्स, मैं इसी प्रकार से अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आता रहता हूँ। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये inverter कुछ इस प्रकार से है। इसमें एक ऑन ऑफ के लिए स्विच लगा हुआ है और ये तीन एलईडी लगा हुआ है जो कि ओवरलोड और रिवर्स, और ये जब चालू होगा ऑन होगा उसको ये दर्शाएगा फ्रेंड्स। और इसमें दो यूएसबी फीमेल पोर्ट लगा हुआ है जो कि मोबाइल चार्जिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हो। और इसके पीछे साइड में दो सॉकेट लगा हुआ है जो कि पावर सॉकेट है फ्रेंड्स, जिसमें से हमें 220 वोल्टेज प्राप्त होगा। और दो वायर कनेक्टर लगा हुआ है फ्रेंड्स जो कि बैटरी इनपुट के लिए है। इसको चलाने के लिए आप 12 वोल्ट का सोलर पैनल या 12 वोल्ट की बैटरी यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे चेक करने के लिए पहले ये 12 वोल्ट का मैंने एक, एक बैटरी ले लिया है जो कि बाइक का बैटरी है। तो चलिए पहले इसको कनेक्शन कर लेते हैं।
इस inverter में रेड कलर का वायर प्लस है और ब्लैक कलर का वायर माइनस है फ्रेंड्स। तो इस बैटरी में भी प्लस माइनस दिया रहता है, उसको आप देखकर आसानी से इसमें कनेक्शन कर सकते हो। इसका कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स। देखिए मैं स्विच को ऑन करके दिखा रहा हूँ। इसमें ये देखो ऑन वाला लाइट ग्लो हो रहा है। ये आप देख सकते हो इसका बीच वाला जो ऑन ऑन लिखा हुआ है वो लाइट ग्लो हो रहा है फ्रेंड्स। तो चलिए इसमें बल्ब लगा के हम चेक कर लेते हैं। इसमें लोड चेक करने के लिए डायरेक्ट मैं फ्रेंड्स इसमें कोई एलईडी बल्ब चेक नहीं करूँगा, इसमें मैं सौ वाट का बल्ब लगाऊँगा, इसी को चेक करके देखेंगे। क्योंकि एलईडी बल्ब तो बहुत कम वोल्ट है और कम वाट में भी जल जाता है फ्रेंड्स, लेकिन ये जो सौ वाट का बल्ब जो inverter चला दे वो बहुत अच्छे वर्क फुल रहता है। इस कारण इस inverter में मैं डायरेक्ट एक सौ वाट का एक बल्ब चेक करके दिखाऊंगा। ये मैंने एक बल्ब होल्डर ले लिया है जिसमें केबल लगा हुआ है फ्रेंड्स, और साथ ही उसमें थ्री पिन टॉप भी लगा हुआ है और मैंने उसमें एक सौ वाट का बल्ब लगा दिया है। सॉकेट में टॉप लगा देते हैं और इस inverter को ऑन करके देखते हैं फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसका स्विच ऑन करने वाला हूँ। चलो इसको स्विच ऑन कर देते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा ब्राइटनेस ग्लो हो रहा है फ्रेंड्स, इसके आप लाइट देख सकते हो। ये बल्ब जिस प्रकार से मेन लाइट में काम करता है उसी प्रकार से इस inverter में काम कर रहा है फ्रेंड्स। मतलब ये inverter बहुत ही सक्सेसफुल inverter है। और ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं इसको जलाने के लिए कोई अलग से सप्लाई यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ये केवल बैटरी से चालू हो रहा है फ्रेंड्स। देखो फ्रेंड्स, मैं इसको फिर एक बार ऐसे कुछ इस प्रकार से पकड़ के मैं ऑन करके दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, और बहुत ही अच्छा ब्राइटनेस है फ्रेंड्स इसका। इस प्रकार वाला बल्ब बहुत हैवी लाइट में जलता है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ज़्यादा वोल्टेज कंज्यूम करता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो जिस inverter में इस प्रकार वाला बल्ब जल रहा है वो तो एलईडी बल्ब के लिए सिंपल है फ्रेंड्स। इस inverter से इस प्रकार के एलईडी बल्ब जलाना चाहते हो तो इसमें जो नौ वाट के एलईडी बल्ब होती है फ्रेंड्स, वो पंद्रह से बीस एलईडी आप जला सकते हो, पंद्रह से बीस एलईडी चालू कर सकते हो। अब इसकी बैटरी कितना टाइम तक टिकेगा ये बैटरी ऊपर निर्भर करता है फ्रेंड्स। यदि आप इस प्रकार से छोटा बैटरी यूज़ करते हो तो वो ज़्यादा टाइम तक नहीं चल पाएगा, और बड़ा बैटरी यूज़ करते हो तो वो उसमें लंबे समय तक काम आएगा फ्रेंड्स।
इस inverter की कुछ कमियां भी हैं फ्रेंड्स। इसमें आप एसी फ़ैन नहीं चला सकते। जो भी एसी फ़ैन होता है फ्रेंड्स, जो जो कॉइल से रिलेटेड रहता है, वो फ़ैन इसमें नहीं चल सकता। जो होम थिएटर में ट्रांसफार्मर यूज़ होता है वो इसमें नहीं चलेगा फ्रेंड्स। इसमें आप टेबल फ़ैन, सीलिंग फ़ैन ये भी नहीं चला सकते फ्रेंड्स। और इसमें ये क्यों नहीं चला सकते इसका जानकारी चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, मैं इसका भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। इस वीडियो में मैं नहीं बता सकता क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। इस inverter में क्या क्या चलेगा वो बता देता हूँ फ्रेंड्स। C R T T V चला सकते हो, एल ई डी टी वी चला सकते हो, मोबाइल चार्जिंग, लैपटॉप, जितने भी डीसी वोल्टेज से रिलेटेड रहता है, एल ई डी बल्ब जैसे, ये सब इसमें से चल जाएगा फ्रेंड्स। जिस जिसमें S M P S power supply use होता है वो सब चीज़ इसमें चल जाएगा फ्रेंड्स। यदि आप इस inverter के इन साइड को देखना चाहते हैं कि इसके अंदर को मैं खोल के आपको दिखाऊं कि इसके अंदर में और क्या-क्या लगा रहता है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं उसका वीडियो बनाऊंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स।